यूट्यूब पर क्वालिटी कंटेंट की कमी नहीं है, बस उन्हें परखने में समय लगता है। ऐसे में हायर mathematics पर वीडियो ढूंढना और भी मुश्किल। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए और वीडियोस लाता रहूँ। Now let's begin. Hello friends, welcome back to the another video. तो आज इस वीडियो में एक छोटा सा हम थ्योरम देखने, प्रूफ देखने वाले हैं। थ्योरम नहीं है ये, छोटा सा प्रूफ है। तो स्टेटमेंट क्या कहता है वो पहले देख लेते हैं। हमें प्रूफ क्या करना है, every ball is convex. बहुत ही सिंपल सा एकदम स्टेटमेंट लिखा हुआ है। तो हमें प्रूफ क्या करना है, every ball is convex. जितने भी बॉल है सबको सब क्या है, convex है। अब इसमें समझने वाली बात यह है कि बॉल क्या होता है और convex क्या है। ये दो टर्म ऐसे हैं जो आपको समझना जरूरी है, तो ही आप प्रूफ इसे कर सकते हो। तो पहले हम समझेंगे convex क्या होता है एंड then ball किसे कहते हैं वो देखेंगे हम। तो हमें सबसे पहले देख लेते हैं convex क्या है। जब आप छोटे थे तो क्लास सिक्स सेवन्थ में आपने convex चीज़ तो वर्ड सुनी होगी। बेसिकली क्या होता है, आपके पास कोई भी एक रीजन है, सपोज ये रीजन मैं बोल रहा हूँ S, this is a region S, और आपको क्या करना है, उस पर कोई भी दो पॉइंट रैंडमली ले लो। एक पॉइंट इसको कह दूंगा ए, इसे कह दूंगा बी। जब आप उन दोनों पॉइंट से एक लाइन सेगमेंट बनाओगे जो दोनों के एंड पॉइंट्स होंगे ए और यहाँ का एंड पॉइंट होगा बी, तो वो जो लाइन सेगमेंट है कंप्लीटली कहाँ लाई करना चाहिए, एस के अंदर लाई करना चाहिए। ऐसे आप जितने चाहे उतने लाइन सेगमेंट बनाओ, बट वो हमेशा कहाँ लाई करने चाहिए, उस रीजन में लाई करने चाहिए। तो ही उस सरफेस, उस सेट को, उस रीजन को हम कह सकते हैं वो convex set है या फिर convex रीजन है। तो वही हमें यहाँ पे बताना है। तो पहले चेक कर लेते हैं क्या ये जो मैंने फिगर लिया है convex है या नहीं है। चलो देख लेते हैं। मान लो किसी बच्चे ने एक पॉइंट लिया, एक पॉइंट यहाँ लिया, दोनों को जोड़ दो, अगेन उसके अंदर आ रहा है। तो आप एक से जज नहीं कर सकते कि हाँ ये आ रहा है इसका मतलब वो convex set हो गया। हाँ हाँ, आप जितने चाहे उतने लो, इन जनरल देखो। चलो दूसरा पॉइंट, दो पॉइंट लेके देख लेते हैं। मान लो किसी ने एक पॉइंट यहाँ लिया और एक पॉइंट यहाँ लिया, अगेन इन दोनों पे हमने एक लाइन सेगमेंट बनाया, अगेन वो एस रीजन में लाई कर रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि एस convex set हो गया। मान लो कि किसी ने यहाँ लिया और किसी ने यहाँ पे लिया, दोनों को मैंने ज्वाइन कर दिया, एक लाइन सेगमेंट बना दी, बट वो रीजन, ये जो रीजन देख सकते हो, ये रीजन, ये जो लाइन के पॉइंट्स है, ये उस एस रीजन के अंदर नहीं आते। इसका मतलब क्या, ये जो रीजन है एस है आपके पास, ये convex set नहीं है, ये convex नहीं है। तो आपको दूसरा एग्जाम्पल लेके दिखते हैं। चलो मान लो किसी ने सर्कल ले लिया, ठीक है, आप ये हमेशा convex रहेगा क्योंकि आप कोई भी दो पॉइंट ले लो, कहीं भी, भी ले लो, कैसे भी ले लो, ठीक है, उस पर पास होने लाइन सेगमेंट बना लो, वो हमेशा क्या करने वाली है, वो लाई उसी पर लग करने वाली है, उसी के अंदर आने वाली है वो। तो एस जो सर्कल है आपका वो convex set हो गया। अब यहाँ पे मैं आपको तीन फिगर देता हूँ। मान लो एक एस वन बोल दिया मैंने, एक कुछ हेडफोन जैसा एक आपको एस टू फिगर दे दिया, और एक मैंने दे दिया एस थ्री।
ठीक है, आपके पास तीन फिगर है। अब आप देखो कि कौन सा इसमें से convex है कौन सा नहीं है। अगर मैंने इसको देखूँ, ये कहीं ना कहीं ओवल शेप का है, यहाँ पे आप कोई भी दो पॉइंट ले लो, कैसे भी ले लो और लाइन सेगमेंट बना लो, हमेशा इसी के अंदर लाई करने वाले हैं। तो आप इसे कह सकते हो ये जो है ये convex set है, ये convex set है एस वन। अब आ जाओ नेक्स्ट इस पर, ये देखो ये कनेक्टेड है। कनेक्टेड मतलब क्या, कहीं से ब्रेक नहीं हो रहा है, कहीं पे ऐसा नहीं है कि इसकी तरह ये डिस्कनेक्ट हो गया बीच में, यहाँ पे डिस्कनेक्ट हो गया ना, तो ये कनेक्टेड है, बट फिर भी ये convex set नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, आप दो पॉइंट सेट लाई करा लो, यहाँ पे लाइन सेगमेंट बना लो, convex set नहीं है। तो यहाँ से आप कंक्लूजन दे सकते हो कि every connected set is may और मे not be convex, है ना। कनेक्टेड सेट ये भी कनेक्टेड है बट ये convex है, ये भी कनेक्टेड है बट convex नहीं है। तो इसका मतलब क्या, जितने भी कनेक्टेड सेट होते हैं वो convex हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, कोई गारंटी नहीं। एस थ्री पर आ जाओ, ये तो डेफिनेटली जितने भी डिसकनेक्टेड सेट है, डिसकनेक्टेड जो कनेक्टेड नहीं है, ये डेफिनेटली convex set होंगे होंगे, क्योंकि आप यहाँ पॉइंट ले लो, एक पॉइंट यहाँ ले लो, बना दो और देख लो ये उस लाइन सेगमेंट उस रीजन में नहीं आ रहा है। इसका मतलब कि डेफिनेटली ये क्या नहीं है, convex set नहीं है। तो S three is not a convex, S two is also not a convex and S one is a convex set. I hope guys आपको ये convex का कंसेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट टर्म देखते हैं कि Ball क्या होता है, ठीक है। मान लो आपके पास, आप सपोज प्लेन में हो, आर टू प्लेन में हो, एक्स वाई प्लेन में हो, ठीक है। ये आपका एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया। आपने एक पॉइंट ले लिया यहाँ पे, ठीक है। आपको क्या फाइंड करना है, इस सेंटर जो कि मैं बोल रहा हूँ, सपोज ये फाइव कॉमा फाइव दे देता हूँ और ये वन दे देता हूँ, नहीं वन कॉमा वन दे देते, छोड़ो। ये आपका सेंटर जो है वन कॉमा वन पर है, ठीक है, वन कॉमा वन पर है। अब आपको क्या फाइंड करना है, इसके करस्पॉन्डिंग में Ball फाइंड करना है। अब Ball बोला है तो मतलब इस टाइप का कुछ फिगर दिखेगा और कहीं ना कहीं रेडियस उसके पास होना चाहिए। बट आर टू में अगर आप देखो तो वो आपका Ball क्या कहलाएगा, सर्कल कहलाएगा। आर थ्री में स्पेयर कहलाएगा एंड सो ऑन आप कर सकते हो। इन जनरल हम देख सकते हैं कि Ball कैसा रहेगा। बेसिकली आपको क्या करना है, उसके अराउंड में आपको एक रीजन फाइंड करना है। तो आपको क्या करना पड़ता है Ball के लिए, आपको क्या करो, ऐसे एक्स कलेक्ट करो, ऐसे एक्स कलेक्ट करो such that mod of x minus, वो सेंटर को सपोज मैं सी बोल रहा हूँ, x minus c less than कौन से रेडियस का आपको Ball चाहिए, आर रेडियस का। ये आप सेट आपको क्या देगा, ये सेट आपको Ball देगा। इसका मतलब क्या, आपको ऐसे पॉइंट्स कलेक्ट करो, मान लो आपका रेडियस ये है आर, तो आपको क्या करना है, ऐसे पॉइंट्स कलेक्ट करो such that mod of x minus r, x minus centre c less than क्या आना चाहिए, आर से लेस देन आना चाहिए। इसका मतलब क्या, जब आप इसको समझोगे, ये है आपका सपोज सेंटर सी और ये है आपका जो रेडियस है आर। आप कोई भी एक्स पॉइंट ले लो, सपोज मैंने एक्स यहाँ ले लिया, तो आपको क्या करना है, एक्स माइनस सी ये डिस्टेंस फाइंड आउट करना है और वो देखना है कि वो उस रेडियस से क्या आना चाहिए, छोटा आना चाहिए, स्ट्रिक्टली छोटा आना चाहिए। तो वो क्या कहलाएगा, आपका Ball कहलाएगा। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारे एक्स कलेक्शन जब आप फाइंड कर लोगे तो आपको बेसिकली क्या मिल जाएगा, Ball मिल जाएगा। तो वही Ball का डेफिनेशन। तो Ball का डेफिनेशन क्या है, ऐसे एक्स कलेक्ट करो such that mod of x minus c, वो डिस्टेंस आपने एक्स फाइंड आउट कर लिया, उससे और सेंटर का डिस्टेंस निकालो और क्या आना चाहिए, वो वो आर से छोटा आना चाहिए। मान लो किसी बच्चे ने ये एक्स कंसिडर किया, ठीक है, और इसका जब आपने एक्स के साथ सी के साथ डिस्टेंस निकाला तो वो तो इस कंपेरेटिवली इस आर से क्या है, ज़्यादा है, तो ये एक्स जो है ये Ball के अंदर नहीं आने वाला, ये रीजन उसके अंदर नहीं आने वाला। तो आपको क्या करना है, वैसे डिफरेंट डिफरेंट एक्स फाइंड करने हैं जो इस आर से क्या रहेंगे, उसका डिस्टेंस छोटा आना चाहिए। तो वही है Ball का डेफिनेशन, आप यहाँ देख सकते हो। तो हमें क्या प्रूफ करना है कि जितने भी Ball होते हैं वो हमेशा क्या रहते हैं, convex रहते हैं। ये तो हमें पता है convex रहेंगे ऑब्वियसली, आप कोई भी दो पॉइंट ले लो, जोड़ लो उनको, हमेशा उसी के अंदर लाई करने वाले हैं, बट इसका हम प्रूफ देखने वाले हैं। तो बढ़ते हैं इसके प्रूफ की तरफ। तो देखते हैं इसका प्रूफ क्या होगा। तो पहले आपको क्या Define करना पड़ेगा, एक Ball Define करना पड़ेगा। मान लो हमारा जो बी सेट है क्या है, Ball है। Ball है मतलब क्या, आपको ऐसे एक्स कलेक्ट करने हैं सच that, such that क्या होना चाहिए, mod of x minus c, वो Ball जो है आप कौन सा सेंटर का है, सी सेंटर का है, विद रेडियस आर। तो आपको क्या करना है, ऐसे एक्स कलेक्ट करने हैं सच that ये कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। तो यहाँ पे बोल सकते हैं क्या है B set, let B be the, be the क्या है, Ball है। ये क्या है हमारा, B be the ball of कितना रेडियस है, B be the ball of radius, इसका रेडियस मैं कितना मान रहा हूँ, आर मान रहा हूँ, एंड या फिर अबाउट सेंटर, कौन से अबाउट सेंटर क्या है, and about centre C, and about centre C. तो ये है आपको। अब हमें प्रूफ क्या करना है, अभी आप समझ लो, सपोज मैं आपको टू डी में समझा देता हूँ। आपके पास ये Ball है और आप क्या बोल रहे हो, ये सेंटर सी है और ये आपका डिस्टेंस रेडियस जो है आर है। हमें प्रूफ करना है ये क्या आना चाहिए, convex हमें प्रूफ करना है। convex प्रूफ करना है, इसका मतलब क्या, आप कोई भी दो पॉइंट ले लो रैंडमली, कोई भी दो पॉइंट ले लो, बट वो पॉइंट कहाँ लेने हैं, उस Ball के अंदर लेने हैं। आपको सपोज मैंने एक पॉइंट ले लिया ए और एक पॉइंट ले लिया मैंने बी, दोनों कहाँ से लेने हैं मुझे, उस Ball में से लेने हैं। तो यहाँ पे क्या लिखने वाला हूँ मैं, take any two point A and B which is inside from ball, जो बी सेट में बिलोंग करेंगे, ठीक है, हम वो लेने वाले हैं। एंड मोर ओवर हमें क्या प्रूफ करना पड़ेगा, जब हम ये लाइन सेगमेंट बना देंगे तो वो लाइन सेगमेंट जो बन जाएगा एल, वो जितने भी पॉइंट्स होंगे वो कहाँ कहाँ लाई करने वाले, सारे के सारे पॉइंट्स जितने भी पॉइंट्स हैं कहाँ लाई करने वाले, उस एक्स, उस सेट Ball के अंदर लाई करने वाले हैं। तो हमें प्रूफ क्या करना पड़ेगा, जो हम Ball लेंगे उनके बीच का जो लाइन सेगमेंट हम बनाएँगे वो लाइन सेगमेंट कहाँ लाई करना चाहिए, उस सेट में, उस Ball में सेट आना चाहिए। तो ये हम यहाँ पे लिखने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं वही लिख दूंगा, बट हमें इन जनरल प्रूफ देना है तो हम जो भी Define कर रहे हैं हम आर एन में Define कर रहे हैं, ठीक है। हमारा जो एक्स है वो कैसा दिखेगा, x one comma x two dot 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 x n, उस पैटर्न का दिखेगा। तो हम ए और बी ले रहे हैं, बी में से, Ball में से ले रहे हैं। तो ए पॉइंट कैसा दिखेगा, A one comma A two dot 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 A N, और सिमिलरली आप बोल सकते हो B B, B one comma B two dot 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 B N, इस पैटर्न का दिखेगा।
ठीक है, तो ये नोट करने वाली बात है। तो यहाँ पे मैं वही लिखने वाला हूँ कि हमने क्या डिफाइन कर रहे हैं, हम एक बॉल डिफाइन हमने कर दिया है। तब हम क्या करेंगे कि हम कोई भी दो पॉइंट ले लेंगे। सपोज हमने ले लिया if A comma B belongs to B, कहाँ ले रहे हैं हम, बी सेट में से ले रहे हैं, ठीक है। अब ए और बी कहाँ ले रहे हैं, बी सेट में से ले रहे हैं। इसका मतलब क्या, वो कंडीशन क्या सेटिस्फाई करने वाला है, ये कंडीशन सेटिस्फाई करने वाला है, that this implies that mod of A minus C is strictly less than R and mod of B minus C is strictly less than R. इसे मैं कह दूंगा, इन दोनों को मैं एक साथ कंबाइन करके इक्वेशन नंबर वन कह दूंगा, ठीक है। ये नोट करने वाली बात है। अब हमने ए और बी दो पॉइंट ले लिए है बी में से। अब हमें क्या करना है, एक लाइन सेगमेंट बनाना है जो कि ए और बी का एंड पॉइंट्स होंगे, ठीक है। और वो लाइन सेगमेंट को कहाँ लाई करवाना है, बी पॉइंट में लाई करवाना है। मतलब उसके अंदर जितने भी, मान लो ए और बी, मैंने ये आपका सर्कल है, बॉल है, दो पॉइंट ले लिया मैंने ए और बी, तो ए और बी को मुझे उस बॉल बी में सेटिस्फाई कराना है। इसका मतलब क्या, जितने भी पॉइंट्स इस लाइन पर है, जितने भी इस लाइन सेगमेंट पर जितने भी पॉइंट्स है, कहाँ आने वाले, सबके सब बी, इस बॉल बी के अंदर आने वाले। अब बी बॉल बी के अंदर आना है, इसका मतलब क्या, मैं कब बोलूँगा कि ये पॉइंट जो है ये बी सेट के अंदर आता है, कब बोलूँगा मैं इसे, कब बोलूँगा, जब वो पॉइंट एक इनइक्वालिटी सेटिस्फाई करेगा तो ही मैं बोल सकता हूँ कि वो पॉइंट उस बी सेट के अंदर आएगा, है ना। तो वही यहाँ पे हम बताने वाले हैं। तो यहाँ पे हर एक पॉइंट लेना हम देख नहीं सकते वो पॉइंट कैसा दिखेगा, बट बाय पैरामेट्रिक इक्वेशन हम बोल सकते हैं कि वो लाइन की इक्वेशन क्या रहेगी, ए प्लस टी एच, और टी सेट आपका वेरी करेगा फ्रॉम जीरो टू वन के बीच में वेरी करेगा। मतलब आप हर एक पॉइंट को आप देख सकते हो किस पैटर्न का दिखेगा, वो दिखेगा इस पैटर्न का फॉर डिफरेंट डिफरेंट टी के लिए। तो हम आप यहाँ लिख सकते हैं। तो वही मैं लिखने जा रहा हूँ कि हमारे पास वो पॉइंट है जो लकी उस लाइन सेगमेंट पर लाई करने वाला है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं for zero is less than equal to T is less than equal to one. तो हमने ले लिया है for zero is less than equal to T is less than equal to one, ठीक है। तो वी हैव, आपके पास वो लाइन सेगमेंट कैसा दिखेगा, लाइन सेगमेंट आपका दिखेगा A plus T H where T satisfy from runs from zero to one. उस लाइन सेगमेंट के हर एक पॉइंट इस पैटर्न के दिखेंगे ए प्लस टी एच, और जो आपका एच है वो क्या है, बी माइनस ए। ये जो मैं कंडीशंस ले रहा हूँ ये मैंने बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है इसके जस्ट प्रीवियस वीडियो में। वहाँ पे हमने मीन लैग्रेंज वैल्यू थ्योरम का third, Lagrange meanvaluetheorem का थर्ड प्रूफ हमने किया था, इन जनरल प्रूफ किया था हमने वो। तो वहाँ पे मैंने ये चीज़ अच्छे से डिफाइन की थी कि लाइन जो है इस पैटर्न का दिखेगा, ठीक है। तो आपके पास ये लाइन है। अब आपको क्या करना है, तो अभी आप देख सकते हो हमारे पास क्या है, एक बॉल है। सपोज मैं इसको बी सेट को बॉल बोल रहा हूँ, ठीक है। हमने क्या किया, इस पर दो पॉइंट ले लिए, एक लिया ए एक लिया बी। अब उससे पास होने वाली एक लाइन सेगमेंट एल डिफाइन कर दी। मैं कब बोलूँगा कि ये जो लाइन है ये बी के अंदर लाई करती है, मैं कब बोलूँगा, मतलब मैं कब बोलूँगा इस लाइन के अंदर जितने भी पॉइंट्स हैं, इन्फानाइटली मैनी पॉइंट्स है इस लाइन, लाइन के अंदर, ठीक है। मैं कब बोलूँगा कि ये पॉइंट्स जो भी है उस बी के अंदर लाई कर रहे हैं, कब मैं बोलूँगा, जब वो कोई भी एक आप इसमें से पॉइंट ले लो, सपोज मैं उसको डी पॉइंट बोल रहा हूँ, तो D minus C is mod of less than R, ये जब इनइक्वालिटी होल्ड होगी तो ही मैं बोल सकता हूँ कि ये जो डी है ये उस बॉल बी के अंदर आता है, ठीक है। अभी हमने देखा कि उस पॉइंट हर एक एलिमेंट जो कि लाइन एल पर है वो कैसा दिखेगा, हमेशा ए प्लस टी एच जैसा दिखेगा। फॉर सम टी, कोई भी एक टी आप चूज कर सकते हो, कोई भी टी चूज कर लो, वो हमेशा इस पैटर्न को तो डेफिनेटली दिखने वाला है। मैं कब बोलूँगा कि ये जो पूरी लाइन है ये कहाँ आने वाली चाहिए, बी में आने वाली है, आनी चाहिए, ऐसा हमें प्रूफ करना है। तो मैं क्या करूँगा, इन जनरल कोई भी एक पॉइंट ले लूँगा। अब इन जनरल कोई भी एक पॉइंट ले लूँगा मतलब क्या, वो कैसा दिखेगा, ए प्लस टी एच जैसा दिखेगा, क्योंकि लाइन के अंदर हर एलिमेंट्स कैसे दिख रहे हैं, ए प्लस टी एच के लिए दिख रहे हैं। फॉर सम टी, कोई एक टी फिक्स कर लेंगे फॉर सम टी, ठीक है। तो हमें क्या करना है, mod of A plus T H minus C less than mod of R. हमें ये प्रूफ करना है कि ये जो चीज़ है ये क्या आना चाहिए, लेस देन आर से हमें ये चीज़ें प्रूफ करनी है। तो हमें क्या प्रूफ करना पड़ेगा, हमें प्रूफ करना पड़ेगा mod of A plus T H minus C strictly less than R, तो ही हम बोल सकते हैं कि हर एक पॉइंट कहाँ लाई करने वाला है, उस बॉल बी के अंदर लाई करने वाला है। तो हर एक पॉइंट लेने से अच्छा मैं क्या करूँगा, एक जनरल पॉइंट ले लूँगा। तो जनरल पॉइंट क्या है, A plus T H minus C for some, for some T, कोई एक टी फिक्स कर लेंगे तो हमारा ये हो जाएगा। तो हमें क्या प्रूफ करना है, बस हमें यही प्रूफ करना है कि ये मॉड किससे आना चाहिए, लेस देन आर से आना चाहिए। तो कंसिडर हम क्या करेंगे, हमें कंसिडर करना पड़ेगा mod of A plus T H minus C, ये हमें कंसिडर करना है, विच इज़ सेम एज, आप देख सकते हो mod of A plus T H की वैल्यू गाइज मैंने आपको पहले ही बताई क्या है, बी माइनस ए, तो यहाँ लिख देंगे हम B minus A minus C. अब ठीक है, मैं सी में क्या कर रहा हूँ, प्लस सी टी, इसे रब करते थे, इसे अभी कुछ काम नहीं है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे प्लस सी टी ऐड कर रहा हूँ और माइनस सी टी सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, mod of A plus T B minus A T minus C plus C T minus C T. मैंने क्या किया, इस ब्रैकेट को ओपन कर दिया। अब हम कॉमन टर्म्स कलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपके पास क्या क्या बच गया है, आप यहाँ से आप देख सकते हो, ये है आपके पास ए टी और ये है आपके ए। इन दोनों से जब हम ए कॉमन निकालेंगे तो हमें मिल जाएगा one minus T, one minus T मिल जाएगा। क्योंकि हमें क्या करना है, ये क्वेश्चन नंबर वन पुट करना है। तो हमें कैसे कैसे टर्म्स दिखनी चाहिए ब्रैकेट में, ए माइनस सी और बी माइनस सी जैसे टर्म्स दिखनी चाहिए ब्रैकेट में। तो यहाँ से मैंने ले लिया ए वन माइनस टी ले लिया। अब आप गाइज यहाँ देखो टी बी और ये सी टी, इन दोनों में से मैं पहले तो क्या करूँगा, प्लस साइन कॉमन निकाल रहा हूँ और टी कॉमन निकाल रहा हूँ। तो आपको क्या मिल जाएगा, टी कॉमन निकाल लिया तो बी माइनस सी मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, बी माइनस सी मिल जाएगा। और बच क्या गया, ये टर्म बच गया और ये टर्म बच गया। इन दोनों में से माइनस सी कॉमन निकाल दूंगा तो मुझे मिल जाएगा यहाँ पे वन माइनस टी मिल जाएगा, वन माइनस टी मिल जाएगा मुझे।
अब देखो वन माइनस टी और वन माइनस टी इन दोनों में अगेन कॉमन है तो हमें मिल जाएगा वन माइनस टी मैंने कॉमन बाहर निकाल लिया। और क्या बच गया मॉड के अंदर? ए माइनस सी ये दोनों निकल के प्लस टी टाइम्स ब्रैकेट में बी माइनस सी ठीक है? अब गाइस देखो आप यहाँ पे हम यूज़ करेंगे ट्रायंगल इनइक्वालिटी जो कि होता है mod of A plus B is strictly less sorry less than equal to mod of A plus mod of B हम ये इनइक्वालिटी यूज़ करने वाली है। अगर इसका आपको प्रूफ जानना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका प्रूफ का लिंक दे दिया है। तो आप यहाँ पे देखो आपका पूरा ए ये है और आपका ये जो बी है ये है। तो हम यहाँ पे ये इनइक्वालिटी यूज़ करने वाले हैं। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं this whole term is less than equal to mod of A that is bracket में आ जाएगा one minus T A minus C plus mod of B term that is आ जाएगा bracket mod of T B minus C ये हम लिख सकते हैं। हमने फ़िलहाल ये लिख दिया है। अभी आप गाइस देखो one minus T one minus T पे ऑब्जर्व करो। आपका टी कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है? ज़ीरो से लेके वन के बीच में लाई कर रहा है। जब आप वन में से ये टी सब्ट्रैक्ट कर दोगे, या तो टी ज़ीरो हो सकता है, या तो वन हो सकता है, या तो उनके बीच ही कोई भी वैल्यू हो सकता है। तो ये हमेशा क्या होगा? ऑब्जर्व करने वाली बात यही है कि ये हमेशा पॉजिटिव रहेगा या तो ज़ीरो के बराबर रहेगा, बट ज़ीरो से हमेशा पॉजिटिव नंबर आपको मिलने वाला है। तो ये टर्म क्या होगा, मॉड से बाहर आ जाएगा क्योंकि ये पॉजिटिव है। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा which is is equals to one minus T term बाहर आ गया, ठीक है। और बच क्या गया मॉड के अंदर, mod of A minus C बच गया, प्लस टी मैंने पहले ही बताया टी एक पॉजिटिव नंबर है क्योंकि इस रेंज में वेरी कर रहा है, तो यहाँ पे भी टी का कोई काम नहीं है, ये भी मॉड से बाहर आ जाएगा। तो हमें सिंपली यहाँ क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा टी बाहर आ गया तो मॉड के अंदर बच जाएगा बी माइनस सी बच जाएगा, ठीक है। अब हमें ये चीज़ें मिल गई। अब आप यहाँ पे ऑब्जर्व करो, मैं थोड़ा इसको और ऊपर लिख लेता हूँ, आपको थोड़ा समझने में और आसानी होगी। इसको मैं रब कर देता हूँ। तो फिलहाल हम कहाँ पे थे, हमने क्या बोला, mod of one minus T mod of A minus C plus T times mod of B minus C, हम यहाँ पे तक पहुँच चुके थे। अब आप ऑब्जर्व करने वाली बात क्या मैं आपको बोल रहा था कि आपके पास क्या है अभी, ये आपने निकाल लिया है। अब आप देखो कि mod of A minus C, और हाँ ये किससे इक्वल लेस देन इक्वल है, किससे लेस देन इक्वल है, हमने वो भी तो लिखा था यहाँ पे, हमने लिखा था mod of A plus T H minus C, ये इससे लेस देन अभी इक्वल चल रहा है। तो हमने क्या किया, अभी आप देख सकते हो ए माइनस सी किससे छोटा है, स्ट्रिक्टली लेस देन आर, तो यहाँ पे आ जाएगा strictly less than one minus T strictly less than R plus T times mod of B minus C, ये भी क्या स्ट्रिक्टली लेस देन आर है, तो यहाँ पे भी सिंपली आ जाएगा आर। अब ऑब्जर्व करो, ये देखो इसको खोल लेते हैं। So this whole equation is equivalent to one minus T R, sorry one into R plus T R, T R T R cancel, तो मिल जाएगा आर इंटू वन जो कि है आर। तो यहाँ पे हमने प्रूफ कर दिया mod of A plus T H minus C is strictly less than R, क्योंकि यहाँ स्ट्रिक्टली लेस देन है इसलिए स्ट्रिक्टली लेस देन आर।
तो ये ए प्लस टी एच क्या है? कोई भी उस पॉइंट एल में का कोई भी एक पॉइंट है, रैंडमली कोई भी पॉइंट है, इन जनरल पॉइंट है, हमने उसे सी से माइनस करके लेस देन आर से इक्वल इनइक्वालिटी प्रूफ कर दी। इसका मतलब क्या, वो जो बॉल है, आप कोई भी दो पॉइंट ले लो, वो लाइन सेगमेंट बना लो, वो हमेशा उस बॉल बी के अंदर आने वाला है। This implies that ball B is क्या है, convex, convex है। तो यहाँ पे हमने प्रूफ कर दिया है।
अगर मेरा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आया है तो लाइक डिसलाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि हम समझ पाए कि आपकी पसंद क्या है। कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सबसे ज़रूरी बात, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, love you, take care, bye bye.